तो क्या देवर जी भी हमारे साथ वन को प्रस्थान करेंगे ? हाँ सीते और साथ चलने के लिए आज उसने जो तरक दिया मुझे उस तरक ने मुझे उसी प्रकार निरुद्तर कर दिया जिस प्रकार एक दिन आपके तरक ने किया था गुरुदेव वसिष्ट के आश्रम में उसने उनके समक्ष एक संकल्प लिया था कि वो जीवन भर मेरी छाया बनकर साथ रहेगा तब किसी कोई अनुमान नहीं था सीते कि उसका ये संकल्प कितना दूर तक जा सकता है आज उसके अनुरोध को मैं ठुकरा नहीं सका तब तो मेरी बहन उर्मिला भी साथ चलेगी नहीं भाविश्री देवी उर्मिला हमारे साथ नहीं जाएंगी क्यों जब मैं अपने पती के साथ जा सकती हूं तो मेरी बहन अपने पती का साथ क्यों छोड़ेगी भाविश्री, जब मेरी पत्नी को मेरा संकल्ब ग्यात हुआ, और यह ग्यात हुआ, कि मैं अपने भ्राता और भाविश्री के साथ उनका सेवक बनकर जा रहा हूँ, तो उन्होंने स्वयम ही मुझे कहा, कि एक सेवक कोई अधिकार नहीं है, कि वो अपनी अर्धांगिनी को अ अकेले जाने की अनुमती प्रदान की है, तो क्या मेरी बहन ने चौदा वर्ष तक अपने पती के बिना इस राजमहल में रहने का ही निर्ने लिया है, हाँ, भाविश्री, स्वामी, मैं अभी आती हूँ, और मिला, दीदी, आईए ना, आईए, बैठिए, कहें? वैसे तो मैं तुमसे विदा ले चुकी हूँ, किन्तु ऐसा लगा, कि मैं तुमसे एक बार फिर ना मिलूं, तो मेरी इच्छा अधूली रह जाएगी, क्या दीदी, कैसी इच्छा? तुम्हारे चरन चूने की इच्छा. ये क्या खह रही है दीदी आप, आपकी बात सुनने से पहले, मेरी कान पत्थर के क्यों न बन गए? नहीं, उर्मिला, संसार के लिए मैं अवश्य ही तुमसे बड़ी हूँ, किन्तु आज जो मैंने सुना, उसको सुनने के उपराद ऐसा लगा, जैसे कि तुम मुझसे भी बड़ी हूँ. मैं तो अपनी तपस्या में, अपने पती के साथ हूँ, किन्तु तुम्हारी तपस्या, उसकी कलपना तो कोई साधारन स्थरी कर ही नहीं सकती, तुमने तो अपने पती का साथ त्याग दिया है, वो साथ, जो हर विवाहिद स्थरी का जंचित अधिकार होता है, दीदी, नह किवल वो ही इस्तरी कर सकती है जिसका हिरत है बहुत बढ़ा हो अस्तित वो बहुत माहान हो मैंने तो अपने प्रते के साथ रहने के लिए वनवास का नेने लिया है किन्तो तुमने तुमने तो राज महल में रह के वनवास का नेने लिया है अकेले पन का वनवास सूने पन का वनवास राजमेहल का वनवास नहीं दीदी मैंने कुछ नहीं किया चाया को काया से किवल अंदकार ही दूर कर सकता है जीजाश्री काया है और मेरे पती चाया क्या मैं छाय को काय से दूर करने के लिए अंदकार बन जाती फिर तो मेरा जीवन नग्ट समान बन जाता मैंने कोई त्याग नहीं किया है केवल पाति वरत धर्म का पालन किया है इसलिए तो कह रही हो तुम महान हो और मिला पाति वरता धर्म त्याग तपस्या इन सब की परिभाशा तुम्हारे नाम लिये बिना प्रते काल तक संपूर नहीं होगी यह मेरा आशिर्वाद है मैं तुम्हारी महिमा के आगे नतमस्तक हूँ आपके आशिर्वाद ने उझे सब कुछ दे दिया दी दिया आपकी वाणी ने मेरे लिए चौदा वर्ष के वियोग को सरल बना दिया जबी मुझे आपके आज के दिन की बाते याद आएंगी मुझे लगेगा कि आप मेरे पास ही है आप सदा ही मेरा आदश रही है यह त्याग है तपस्या जो भी है मैंने आपी से सीखा है माते यह क्या पूत्र तुमने यह वस्लक युदारेंकर रख्या है अई शमान बे माते मैं आप से विदा लेने आया हूँ विदा कैसे विदा पूत्र माते मैं ब्रादर्श्री के साथ वन को प्रस्थान कर रहा हूँ तुम? किन्तो तुम क्यों तुम है किसने कहा युद्ध्य छोड़ने को मेरी आत्माने माते अपने भाता के साथ रहना मैं अपना धर्म मानता हूँ और मैं अपना धर्म निभा रहा हूँ माते अपने अपने धर्म के चिंता पड़ी है आके भावनाओं के तनिक भी चिंता किसी को नहीं है माते सोचाता मेरा पुत्र राम चला जाएगा अपर मेरा दूसरा पुत्र तो मेरे पास होगा निद्धिन उसे निहारती रहोंगी तो एक पुत्र के जाने का वियोग आधा रह जाएगा और वो मेरा प्रहम था मेरा दूसरा पुत्र भी मुझे छोड़कर जा रहा है अरे मेरा नहीं तो सुमित्र का ही सोचना था वो सुनेगी कि तुम जा रहे हो तो क्या मितेगी उसके मन पर वो वो सुन चुकी है माते तुम भी तरह सुन चुकी है हाँ माते वो सुन चुकी है और उन्होंने सुनकर यह कहा कि यदि मैंने इसके अतरिक्त और कोई निर्णे लिया होता तो मैं सदा सदा के लिए उनकी दृष्टी से गिर जाता माते उन्होंने ही मुझे अपना अनुज धर्म निभाने का निर्टेश दिया है अब आप भी मुझे विदा करें जाओ पूत्र निभाओ अपना धर्म कि अपने चादी पर एक नहीं दो दो पत्थर कर जेने का अभ्यास करूंगे कर पूत्र कि अब मुझसे सहन नहीं होता जाओ आशिर्वात दीजे माते क을 प्रफब सेन मुझे जह प्र५ब मुझे हैं हुआ हाँ अंधकार में क्यों खड़ी है दीदी हुआ है अंधकार तो हमारे जीवन पर च्छा गया है इस कक्ष का अंधकार तो एक नन्ना सा दिया भी दूर कर सकता है लेकिन जो अंधकार हमारे जीवन पर च्छा गया है वो कैसे दूर होगा आप भी कहती है दीदी कि दुर्भागय तो इस बात का है कि ये अंधकार मेरे परिवार के कारण फैला है कि मुझे चिंता इस बात की है कि ऐसी कठिन घड़ी में मेरे पती भी योध्या में नहीं है कि मैंने सुचा था कि हम चारों बहने साथ मिलकर रखुकुल की एकता को बढ़ाएंगी दीदी हम चार बहनों में तो अब भी कोई मत्भेद नहीं है और सत्ते पूछो तो हमारे पतियों में भी आपसी मत्भेद नहीं है यदि राजकुमार भरत यहां होते तो संभवता य नहीं जो हो रहा है हाँ बहन कुछ दिन अपने पतिदेव के साथ रहकर मुझे विश्वास हो गया है कि यदि वो यहां होते तो यह नर्थ कभी नहीं होता है किन्तु उच्छे समझ नहीं आ रहा कि अब किया क्या जाए आज आयोध्या नगरी में हर एक नेत्र अश्रूओं से भीगे हुए हैं इन अश्रूओं को केवल हमारे आचल ही पोच सकते हैं दीदी हमें अपने आसू पीकर माताओं के आसू पोचने होंगे हमें पिताश्री का भी ध्यान रखना होगा दीदी ये उदास होकर बैठ जाने का समय नहीं है हमारे धर्म की परिक्षा आज से आरंभ हो रही है कि ये क्या अनर्थ हो गया स्वामी क्या का हो देवी कि इश्वर्ट ने मुझे देखने सुनने और बोलने की शक्ति यूदी नादी हो दी तो आज वो नहीं देखता जो देखना पड़ रहा है वो नहीं सुनता जो सुनना पड़ रहा है वो नहीं कहता जो श्रीराम को कहना पड़ा कि मारा ने के गई के हट के कारण भो यूवराज नहीं बनेगे देवी आज मेरी आखों के सामने वो परिवार बिख्रा जा रहा है जिसकी एकता समस्त संसार के दियोधारण थी और मैं, मैं इसका एक मोग दर्शक बनकर खड़ाओं। ये सब तो किसीने स्वप्न में भी नहीं सोचा था। जो स्वप्न में भी नहीं सोचा था। वो सत्थे आज आखों के सामने खड़ाएं। इश्वर महराज पर दया करे। स्वामी, आपको महराज को छोड़कर नहीं आना चाहिए था। सत्य कहरी हो, देवी। इस कठिन घड़ी में नजाने कब उन्हें आउशक था पड़ जाए। मैं जाता। प्रणाम राजकुमार। प्रणाम धायमा। कहिए कैसे खष्ट किया। आपको आपके अनुज के युवराज बनने की बधाई देने आई हो, राजकुमार। धन्यवाद दाई मा। आपने तो कभी सोचा भी ना होगा कि मेरा भरत भी कभी योध्या का युवराज बन सकता है। धायमा सत्य तो ये है कि मैंने कभी इसके अत्रिक तोर कुछ सोचा ही नहीं। अनुज भरत को ही अयोध्या का युवराज बनना चाहिए। जी। मैंने तो पिताश्री से तभी कह दिया था। जब उन्होंने मुझे युवराज बनाने की घोशना की थी। कि वो अपने इस निर्णे पर पुनर विचार कर ले। क्यूं। क्यूं। क्यूंकि भरत मुझसे अधिक शिरेश चीवराज सिध्ध होगा। मुझे दर लगता है। किन्तु इस अफसर की परसन्नता में मैं आपको लड़ू खिलाने आई थी। तो खिलाए ना। भय किस बात का धाईमा। राजकमार लक्षमन ने क्रोट में मेरे लड़ू का धाल गिरा दिया था। मैं अनुज लक्षमन की ओर से क्षमा मांगता हूं। तो फिर लीजिए। यू नहीं धाईमा। आप अपने हाथों से खिलाएंगी तभी इन लड़ू का स्वाद बढ़ जाएगा। आहा। वाह। वाह धाईमा। धाईमा। जिस प्रकार स्वाती की बूंद संसार की सबसे मूलेवान बूंद होती है। उसी प्रकार आपके हाथ से खाई हुई मिठाई सारे मिष्ठानों से बढ़कर है। दाईमा। आप मेरा एक कारे करेंगी। क्यों नहीं। आदिश्ती जी। दाईमा आप आरत से कहिए। कि उसे आयोध्या के सिंगासन पर देखना मेरे जीवन की सबसे बड़ी इच्छा थी। वो पल तो मैं देख नहीं पाया। किन्तु उस पल का मुझे इतना हर्श था कि मैंने मुँ मेठा करने के उपरां थी अयोध्यानगरी को छोड़ा। मैं अवश्य कहें दोगी। और और धायमा आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। प्रियभरत के युवराज बनने की प्रसनता में आपने मेरा मुँ मिठा करके जो आनंद मुझे दिया है। वो सदा मुझे लुबाता रहेगा। पानी पर विजली गिरे हो जाए बेता। सचे जन से वक सदा चलते अपनी राह। ना माया का मोह कुछ ना सता कीचा। ना सता कीचा।